आ गए हैं अच्छे दिन किसी और के आए या नहीं आए लेकिन रसोई के अच्छे दिन आ चुके हैं जी हाँ जो सिलेंडर पहले 970 का था अब वो हो चुका है 1018 रुपे और 50 पैसे का यानि की सीधा 50 रुपे जादा 50 रुपे मतलब समझते हो आपकी जेब से 50 रुपे जो अब निकलने वाले हैं जिस व्यक्ति की तंखवाई अगर पूरे दिन की 50 रुपे हो तो वो क्या 50 रुपे भी इसमें लगा दें जो स्लेंडर 970 का था वो आज 1018 रुपे और 50 पैसे का गर दिया है यह हमेशा 50 पैसे कहां से बीच में डग जाते हैं बाचित करने के लिए हमारे साथ हमारे साथ जुड़े होएं इस वक्त मनोज राड़ी जी पूछ ले दे इनका क्या माना है इनका क्या कहना है चलिया यह सर कैसे जा रहें आपके अच्छे दिन बहुत अच्छे जा रहे हैं जी मोदी जी की दया है अप्राध लूट पाड़ी बड़ी लड़ाई लड़किया सरकार बनाईत만 mateix पूरा अक्बार बर्या पिध्यास है मैंग आई अप्राद, लूट पाड, बड़ी लड़किया और बड़ी लड़किया सरकार बनाई थी भरिया भी उखिया लेगडी जिसी पाथ लिए ठीक कैसे बाई इन वी देर्या के सब ताई छूट चाई कोई कितनी अमचाव लूट पर आपां घराबी के विपक्षे ना बोलता दीचता एक कमानस से मैं माला बलराज कुंडू जो इनके खला आवाज ठान लागे रहाशे अरब पर वो ते एकला से ना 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 इब एकला कोन्या इब बलराज कुंडू ने मारी लड़ाई लड़न खाते एक मंच बणास है जनसेवक मंच याद बहुत बड़ी आ बात है फिरत लोग उसके बारे में ठीक कैसे जो नेता नहीं योसे बाई और बेटा सासक नहीं योसे जनसेवक हाँ पर इब बलराज बाई ने एकलानी छोड़ांगे उसकी गैल लागांगे वोले तु मेरे साथ मैं और योले जनसेवक मंच का जंडा हाथ मैं जनसेवक मंच से जुड़िये ये मंच ही नहीं हथियार है वबस्था परिवर्तन का जब तेल तेल का खर्चा मोदी जी जाएं तो आज के दिन सबसे बड़ी अच्छे दिन तो मनोजरा ठीके दिन आ रहे हैं क्योंकि सो रुपे तेल के लवाना पड़ है और आज सिलेंडर के पचास अरपी और बढ़ा दिये हर पांस दिन में तस दिन में पचास अरपी है पचास पैसे कर दिया सिलेंडर का रेट आज पिर सबसे बड़ी बात कि है कि बला जी दिन अच्छे आ रहे हैं देश को बचा रहे हैं आमना तो यहीं नहीं पता कोन बचरे हर कोन मर रहे है महंगाई चरम सीमा पर है अब तो लट वाजन का काम हो गया है नहीं शल्क पताईया हमेशा Cal Ipi सब्सक्राइश पांट कर रह जाते हुआ है इस बार भी नहीं गया है운 दशार 118 और पचास पैसे पचास पासे का क्या सी शिर नहीं पचास पैसे आगे-पीछे अगर एक व्यक्ती पचास पैसे कम दे दे यां ज्यादा दे दे तो क्या वो ले लें किया अजेंसी बाला मूड़ भी कून ले ज़ा उसनेको एक सो बंदर अएक जारबर तरह पन्दार रपी दे दे कितने रपी बच गिये तीन जार बच गिये तीन जार तो नुग कमा गया और आम आदमी की गोल ते पंद डेड़ रपिय भालतू ला गया इमने एक रपिया कुला मिला नहीं पचास पैसे कुलने मिले इसलिए या भी एक सोची समझी प्लानिंग हो है कि पचास पैसे, पिचेतर पैसे, असी पैसे इस परकार ये रेट रखते है या तो राउंड फिकर में जार रपी रख दो, या एक जार बीस रपी रख दो एक जार तीस रख दो, एक जार दस रख दो अपना सामान एम आर पी पर नहीं डिसकाउंट पर लो और हिसार में डिसकाउंट कहा मिल रहा है ये जानो सेल्ट्रेंडिंग डाट कॉम पर विजिट सेल्ट्रेंडिंग डाट कॉम पहले कंपेर करो फिर शॉप करो उसके हिसाब से अगर आपको का तो अप ये मानलें हो कि इसके अंदर एक करोड़ मानलें लिए और दो प्रलियो किपा लिए खिर्याख किसी सरकार के स्लेंडर ऑजो ये पैट्रोल का रेट चला है कभी असली से कि महिंगाई जो एस में बताया आपको ऑसे कैसे बताऊंगे कैसे बताओंगे इन लोगों ने जो रेट बना रखे हैं इब चलो पैट्रोल तो हम 20 रपियां गलवा लिया उसका रेट किमी हो लेकिन सबसे बड़ी बात है सिलेंडर तो कुन लिया जा सिलेंडर तो पूरा आवगा उसके 1118 रपिये 50 पैसे देने बढ़ेंगे अगर हमने 1118 रपिये 20 पैसे 50 पैसे होगे एक हजार बीस रपए दे दिये तो टेट रपिया उल्टा कुंदे अगला सबसे बड़ी बात तो यह यह बेबेस सोचने और समझने की बात है हम यह पबलिक को समझाना लग रहे हैं डेड करोड़ का डेली का जाड़ा लगा फ्रागे देख ल जो है ना यहां पर सरकार को बदनाम कर रहे हैं क्योंकि मोधी जी ने 378 ती 378 उसके पांच भी आप कह रही है बात बता बढ़ा बेबे सारी सोदा अटा दिया आदमी अटाने बाग की रह रहे हैं ने किसी और ने अटाया तो बताओ आप मैं कदना टू हूं इबी आदमी बताओ आने बाग की रह रहे हैं मैं तो अगर योग काम चाले हैं थोड़े दिन माई यह मोधी जी ना आदमी अन बैठा देगा सारान अर जब आदमी नहीं बचाएंगे तो 377 तंदर का के करांगे हमें सबसे बड़ी बात आज के दिन अगर को चाहिए तो आज के दिन चा आज भी मेरे पास आए वे थे कि कल परतसन करेंगे अटोल के ऊपर एक बात बताओ बेबे वो बरती ओन खातर परतसन करेंगे मारा को नोकरी दो बरती दो इन लोगां तो ऐसा काम कर दिया 378 चलो अटादी बहुत बढ़िया काम करें हमने बड़ी परसंशा करी बड़ा जो अज़ अज़ बाड़ा कि जो परती के तैयारी करना लागरें हुआ अवरेज ओन लागरें आप पर लागरी है अगर आप सेर पालोगे तो अशेर की थरह अपर फी तो खर्चा बहुत आप बढ़ेगा उस पर फेसे इंडू को अम तो लोमडी पाल लैंगे पर लोमडी की देओ, हमने थोड़ी बड़ है सेर है, खुद आगया धक्कत है, सेर मन की बल़ है, मैं सेर हूँ, अब तो जनता देख गी, सेर है कि सेर की खाल पहर रहा है, वो तो साना का सामना आओगा, देखो मैं आपने एक बात बताऊँ, सेर कौन होता है, आज आपको एक बात बताऊँ जीडीपी का, एक सोटा सोंदान कितना देज लागेगी, तो मारा देश कहा जान लग रहा है, क्या मारा देश भी सिरलंका होने वाड़ा है, क्या मारा देश भी फेल होगा, ये बहुत बड़ी बात है, और फिर भी हर आदमी को एक उट्टी पलाई जावे, जो ये भगत है अंद भगत है, ये कहते हैं कि हमें सुपर पावर बनना है, ये कहते हैं हमें सुपर पावर बनता है, लेकिन मैं इन भगतों को एक बात बताना चाहूँ, सुपर पावर अगर आप लोगों को बनना है, तो सबसे पहले आप लोगों को आर्थिक तोर पे मजबूत होना पड है इसलिए इस लिए इसलिए पावर है चाहिव मात्राँ प्ष़ में खुद का ऐसलिए सुपर पावर पहली बार मैं मौदी जी राट कर्ज़ा में अलके ाज सुपर पावर बनांगे सर आज 50 रुपए 50 रुपए स्लेंडर में बढ़ाने का मतलब है देश को मजबूती की ओर लेके जाना आप तो उनके जो विचार है पूरे बदलने में लगे कमजोर कर रहे हैं देश को बेबात सुन ले देश जो 200 रुपए स्लेंडर था जब बीनू चलन लाग रहे है अब अनने 120 रुपए गर दे तो भी उनू चलन लाग है यह चे पांच जार स्लेंडर के कर दियो फिर भी देश तो ऐसे चालना है करजा ऐसे ही रहना है मैं बार बार एक बात इस पर देश की जन्ता को समझाना चाहूं हूँ कि करजा लेना करजा लेना इ 1088 रऱ्पया शिवेचार कर दिया पाट यहां पूला जी विकास मा लगा वाँँ यह आपने एक बात बताना हिऊ और आज ग्राउनड पर देख लो आज कमल गुपता जी के काम करे वे देख लो आज विनोद मेयर साब के काम करे वे देख लो देख लो यह जो काम करना रह ह हैं इसके अंदर बंदर बात होती है खत्र साथ साहब खुद गाऊ थे भला मैं एक रपीया बेजुंस तरह एक रपिया हहा है अर्निचे एक रपिया हाए जावा है जब लाग गया तो तीस चालिस पैसे लाग गया है साथ पैसे खा जाते है इसमां ठेके इसमें आपके अधिकारी सामिल है आपके नित्ता सामिल है मारे पास तो इन चीजों के शबूत है मापने दिखा सकूँ कि किस एरिया में कुन सा कितने खा गया एक बात बता हूँ मारा मेयर साब का छोटा सा मकान वाय करता है सेक्टर 14 में कोठी बनावे बी मारा विदायक का क वह बना दियूगा कि बना जिए इस इसार ने बताओ था गुपता जी पिछ ए वह बना दियूगा में एक एक बात मैं साफ कहना चाहूं विदायक जी ने बहुत मोटा माल खांच लिया वो माल किसका है वो माल मारा है इसलेंडरा में कि पट्रोल में काम देवां वो पैसा विकास के लिए निच्चा बेजह खाटर साब और वो यह खा जांगे पचास रुपर हमें ही तो मिलेंगे विकास जब होगा उस विकास में तो हमारे 50 रुपर लगने वाले हैं कोई कसर है तो बता दो आप मैं तो यह तो बता हूँ वो मिलेंगे इंदोर वाडों को जाके मारता है को नहीं मिलें अगर पचास रुपर हम के देवन लाग रहे तो इंदोर वाओं को मिलें कैसे मिलें बताओं आपने में एक बात बताओ वो पचास स्पेसिविकास करनाम पर निचाओंगे निचाओंगे तो मारा विदायक जी के करागा कि में ठेकेदार नक हुआ द पर आड़ बताओं इंदोर इसकी वहां शनमोटा सोदा खिर राख्या है शोरूम खिर राख्या है मनन तो एक बात और भी सूनी है कि इंदोर मो उस्पिटल बनान लाग रहे हैं अमारे गुपता जी कमल गुपता जी मंतरी जी इसका मतलब कि अश्या पर आपको लाइव द तो आप पूरा उनते पहले उसका नास हो जा है तो आप केमान ओगे पैसा कहा जान लग रहे है ठेकेदार की इमत कोनिया किला खाजा किसी अधिकारी की मत कोनिया के लाग भाजिए तो बन गई ना से कितनी दिखाव मा बुरा हाल है कल आसी के अंधर मा आपने गुदार नह कोनिया उसका पहले सुमत त्रेड पाट की सारे दुगंदार कठे होगे मैं भी वहां गया तो आमने वहां जा कि देख्या कि लिल्ली रोडी जो डालनी चाहिए थी वाद उनने लाल रोडे डाल रखे थे जहां उनने क्रेसर डालना चाहिए था वहां दाला चंड डाल रख जेई साब ने देख्या वह दो सुझाangen जेई साब गया अब भाज सचाई के है कि आंसी में जितने भी रोडों के टेंडर हूट रहे है वो विदायक जी का सीर हूनमें जाईलेंट पार्टनर है कि मीदायक जी तो ठेकेदार है उस पर पहले भी कलेम पड़ लिया और वो प जिशन चोटअरा काम गाम यहिए पीडवलू डिस के अंदर रोड रोड के टैंडर निकले हैं आपकी साढ़कों के टैंडर निकले हैं आचे कि अंदर पृसले काफी समय त Reports है घ्च शुप सेंडर उसके तेंडर पूर्टर बंद कर दिया जाओ है इसलिए दूसरा को कम्पीटिशन में हावा है को नहीं को ओर ठेकेदार वहां फारंबर ही नहीं पाता इस तरह काम बांड दिये पूरे अरियाना के अंदर दुश्यन चोटडा साब ठेकेदारों को एक बात कावा है जिसने काम चीए मेरे को 10% पहले दे जाओ और अपना फारंबर लेओ बड़ी आरेट मां आज ठेकेदार काम लेना लाग रहे हैं खूब परदेश को उठन लाग रहे हैं जितनी लूट दुश्यन चोटडा ने करी पूरा बेच दिया गया है एक बात मजमा साब बताऊं आज कल जो टेंडर उठन लाग रहे हैं वो काफी पलस में उठन लाग रहे हैं पहले माइनस में टेंडर जाया करते उसका कारण सिर्फ यह है कि दुश्यन चोटडा ने कि नया फार्मूला इजात करया कि कुछ सा फार्मूला कि ओन लाइन टेंडर बरे जाएंगे बला ठीक है जी इप जो पॉल्टर उसको बंद करकी रखेंगे रात को ठेकेदार से सैटिंग करके और उसी टेम खोलेंगे उस टेम पर ठेकेदार टे करते जो उनका खुद का वया करता आज भी वो एक खेल खेलन लाग रहे हैं यह मेरे आरोप नहीं सच है और कुछ साने तानुगंदा जूट बात है तो मेरे सामने करवादो जी मैं राजनित्ति करनी छोड़ दियूँ है उसके जूटते खाऊंगा अगर मेरी एक बात जू उसके बाद में खट्र साब की पूरी टीम सारे मंत्री सारे विदायक और बड़े-बड़े अधिकारी बे सचाई है एक सब एक भी अधिकारी ऐसा नहीं है जो पैसे नहीं सूरदा हो कुछ इमांदार अधिकारी है उनमें भीचारा खुड़ लाइन लगा दें ऐसा नहीं क जाए है यह मंदर में बढ़ जिनेम कर दें कुछ सानेता मैं पैसे कुन खाओं मैं रिशुत कुन खाओं मैं बेबे आज राजनिति का जोड़ा दर दिआए एक नहीं कर देते तो इस बात का एक बात बताओ बेबे पैसा तो आम देवां पचास अरभी मारे बढ़ा दिये आम जनता के बढ़ा दिये वो सारा पचास प्चास अरपे कठे हो के वो जाओंगे कहा सरकार के पास सरकार उसने विकास का नाम पर निच्चा बेज देगी और उसको मिलके नेतर ठेकेदार अपसर खा जाएंगे जनता को के मिला ठंठन गोपाल नहीं तो जो गरीब आदमी है जो पहले से ही इतने जादा करजे में है जो इनके पास खाने के लिए दो वक्त की रोटी तक नहीं है वो इसके लिए वास नहीं उठाए चुप बैटे तो आपको नोते हैं इसके बाद उठाने के लिए लेकिन दुश्यन चोटड़ा जैसे खटर साब जैसे और जो मंत्री महोदे हैं विदायक महोदे हैं उनकी सोच यह है अगर आम आदमी को रोजगार मिल गया आम आदमी के पास पैसा आ गया या आम आदमी को हमने विदेश बेज दिया और वहां से उसने पैसा कमा लिया तो लोगों कि एक गंदी सोच जो है ना या एक गंदीगी पैदा करती है कि गरीब आदमी को और गरीब कर दो मद्यम वरक को समाप्त कर दो और अमीर जो एक परसेंट है वो उनके गुलाम है अमीर आदमी तो नेके खिलाप बोलता नहीं क्योंकि पैसे कमाने है उसने तो आज क बात आप नोट कर लियो मेरा खुलम खुला चैलेंज है मैं तो आम जनता से आज और के वे एक बात की अपेल करना चाहूं बाईयो ये सत्य है कि आज कुछ लोग हमें लुटने लाग रहे हैं और लुटवा में कौन है दुशन चोटाड़ा और विदायक आपके अब सचाई ह है और जो लुटने वाड़े बड़े आदमी हैं पैसे वाड़े आदमी हैं वो सरकार के खिलाब कभी नहीं बोलते नहीं विदाय के खिलाब बोलते नहीं मंतरी खिलाब बोलते वो सिरब माल लुटन लाग रहे हैं यानि कि आदा परतिशत लोग ऐसे हैं जो माल को लुटन गराडी आज भी गुस्ता मुर्दी नुबली सारा गे मुद्दे ठावा तू महरा सिलेंडर महांगा हो गया महराजी करें को नहीं करें अच्छे दिन आगे हैं इप जुत्ते परन के दिन भी आओंगे मेरे जैसे जो गरीब आदमी हैं मेरे जैसे मद्यम वरके जो लोग हैं उनका कराई जुत्ते मारेंगी आज मजदूरी करने वाड़ा सिलेंडर पर उटी नहीं पो सकता आप नोट कर लिए मजदूरी करने वाड़ा तो वापिस चुल ले पागे बेबे अजार रुपए का सिलेंडर कौन ले वागा गरीब आदमी का बसकी नहीं है जो मद्यम वर उनका ये मुख्यकार ने जिस रहा सोई का खर्चा बिनने का 10,000 रुपी था आज वो बढ़ा कि सरकार ने 20,000 रुपे कर दिया और ये एक बहुत बड़ी बात है मैं तो सारी बेना ने एक बात कहना चाहूं बाई बात सुनो शांती से ठंडे दिमाग से काम लो अपने मजबूत कर रहा है और पहले के कमजोर थी शीमाष देश की जब भी किसी दुसमान ने मारकानी आँग उठा के देखी हमने मूँ तोर जवाब दिया और यहां तो बहुत मजबूत है फिर भी मैं उन्त बगताने एक बात बताना चाहूंगा आज बी जे पी गोवर्मेंट जो फोज की नफरी चोदा लाग थी हमारी चोदा लाग से गठाकर नो लाग पे लिया आई रूस नफरी बढ़ान लाग रहा है अमरिका अपनी नफरी बढ़ान लाग रहा है यूरोपियन देश अपनी नफरी बढ़ान लाग रहा है और बाहर ता अपनी नफरी गठान ल पड़ें वे तो नू भी कहा है कि फोज तो परीमतन खाले वे लेकिन मैं उन्नेताओं को एक बात कहना चाहूंगा जिस दिन यह फोज नहीं होगी जिस दिन यह सूरवीर नहीं होगे उस दिन वो बदमास आतंगवादी आप लोगों के बैड़ पर बैठे पाएंगे यह पाक आज़ाद वारत के अंदर पहली भार अज़ाद हिंदुस्तान में पहली भार तीन सालसे बदबद हैं फोज की तीन सालसे क्यों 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 है प्टान लाई रहे है निचे निचे आप देखो ने आप देखो हर चीज मार दिये इस सरकार ने अब गोड़ी खानी बाकी रह रही है लोगों को इतना प्रेसान कर रहा है सुसाइड करना लगे लोग बेरोजगारी के डर से आज अरियाना बेरोजगारी दर में सबसे उपर है कट्र साब से पूछना चाहूं हू इस तरह बड़ी आदिनास के हैं तो वाइब बता देवाई नहीं तो कि साई दुख तक्लीफों कर टेंडर वापिन एक रखा हूए अगर कोई भी आता है आपके बास चले जाते हैं आप दंगे फसाद कर नहीं एक आजाए कि सड़कों पे उतर जाते हैं तो कि इस बार भी यह करने वाले स्रेंडर लेकर सड़कों पितर जाएंगे अब आप एक बात बता हूँ बेबे कोई दुखी आदमी आओ है मैं उसके कहला ना जाओं मैं तो जंता से पूछना चाहूँ बाइयों से पूछना चाहूँ अगर कोई मनोजरा ठीके पास मदद मांगाना हो है क्य मैं उसके साथ ना जाओं उसके साथ जाओं तो क्या उन अधिकारियों को सचाही ना बताओं क्या उन अधिकारियों से ना लड़ूं क्या उस सरकार से ना लड़ूं बेबे एक बात बताओ चाहे आप मना आतंगवादी कहो चाहे आप मने लफंगा कहो चाहे आप मने कुछ भी को चैदंगा फैलाने वाड़ादमी को लेकिन सच ये है कि मैं स्रड़क पर उतरूंगा मेरे पाथ जो भाई मैं बताओंगे उनके लड़ाई भी लड़ाई और ना बताओंगे तो भी मेरा फर्ज बनता है नहतिक फर्ज बनता है कि मैं लड़ाई लड़ू और जनता को ज में आज फेर आगे आड़ चलो हमें क्या सबकी अपना अपना नजरिया होता है और राठी सहाब से भी हमने बातशीत करी लिए अपनी अपनी डपली और अपना अपना राग तो कहने सकते हैं लेकिन अपका क्या मानना आप तो बताइज सकते हैं कमिंट एक्शन में जली जव लग रहा है पर नीत मारी है नीत खोटी है आप divul़ा लाड के विधायक ची की बारे के लाड़ के विधायक सिरीमान जोगीराम शियाग नये यहां एक जारगत जमीन थी किसी सोसाइटी की और उसको सकूल बनाना था उस पर कब्ज़ा करवा दिया और खुल यहां अगलन दमकावे हैं बोले मन दी है तो मैं ले भी सकूँ मैं जोगी राम सियाग से एक बात पुछना चाहूँ हूँ पान सो शेसो करोड का आदमी है कुछ लोग तो आजार करोड का भी बता हुआ है जिसके पास आजार करोड रुपे हो और वो सर जमिनों को लुटता है मनने के बेरा इससे बड़े बड़े लुटे रहे और भी बैठे हैं आज बीजे पिर जेजेपे के नेताओं का एक एजंडा है कि जमिनों को जाद जादा लुट लेओ डाई साल में जितनी माल लुट्या जाओ है उतना लुट लेओ आगा तारी आणों है जितनी में भी में पिलिक है शुट के विव च्वाद से क्ली करें हैं प्लाद को सी है ऐसे बास प्राद जाद में पता लेओब की ने जोंवाल जाम हैड़ी ऑ्लाद आपता है